सुबह की जल्दी में इतना मज़ेदार और इतना नया नासता मिल जाया तो पूरा दिन बच जाएगा आज लेकर आए हूँ कम तेल की बनी फटाफट वाली इतनी म्रेंगरी रेसिपी जो आपने पहले नातों कभी देखी होगी और नाही कभी खाई होगी तो सबसे पहली रेसिपी जो हमारी बन रही है वो बहुत ही हल्दी और कम टाइम में बनती है आप इसको सुबह सुबह कभी भी बना कर द्यार कर सकते हैं इसके लिए एक mixing bowl में डाल दिया है थोड़े से प्याज बारी काट करके थोड़े से कद्दू कस्कीवे गाजर लगबग आधा कप मैंने यूस किया है गाजर और अब डाल देंगे प्याज का हरवला पाट तो लगबग दो चमच मैंने आड़ किया है आप इस रेसिपी में इसमें optional है आप नहीं डालना चाहते हैं तो हरी मिर्ची ही डालें चिलिफ्लेक्स को छोड़ सकते हैं चटपटा टेस्ट देने के लिए में डाल रहे हूं चाट मसाला एक टी स्पून भरके आप यहां पर नीबू का रस भी यूज कर सकते हैं चाट मसाली के जगा पर अगर और एक छोड़ी चमच जीरा तो साबूत जीरा मैंने एड़ किया है और कोई भी सूखा मसाला एड़ करने की जरूरत नहीं बस सारी सबजियों को बढ़िया से मिला लीजे आप यहां पर जो भी सबजियां चाहें यूज करना डाल सकते हैं पालक डाल सकते हैं ब्रॉकली ड बारिक काट करके या कद्दुकस करके इसमें डाला जा सकता है बस कोशिस कीजी कि जो भी सब्स डाले एक दम बारिक डाले अब यहां पर मैंने एक कप चावल को यानि कच्छे चावल को पीस कर पावडर बना लिया था वो यहां पर यूज किया है आप नॉर्मल कोई से भी चावल का पाउडर बजार वाली भी ले सकते हैं फिर घर पे साधा हरण से पीस करके तयार कर सकते हैं बस ध्यान रहे चावल पीसे तो एकदम बारिक होना चाहिए एक कप चावल को मैंने सब्जिक सत मिला लिया है अब इसमें डालेंगे आधा कप पानी तो पानी हमें इसमें डेर सारी डालने की जरूरत है लेकिन पहले हम आधा कप डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें गुठलिया ना पड़े और चावल का जो आटा है वो एकदम एक सार हो जाए तो मैंने आपर लगभग डेर से दो कप पानी यूज किया है लेकिन थोड़ा थोड़ा करके डाला है और इसको धीरे धीरे मिलाते जाएए एक बार में बहुत सारा डाल देगे ना तो इसमें धीर सारी बबल्स आजाएंगे गुठलियां जो कि निकलेंगी नहीं तो यहाँ देखिए मैंने अभी एक कप डाला है पानी और नमक डाल देते हैं इस वाद के इसाब से चलिए इसको बढ़िया से मिलाते हैं और धक कर हम लगभग 5 मिनट के लिए साइड में रगनेंगे तो लगभग आधा कप पानी मैंने और इसमें एट किया है टोटल आप इसमें डेड़ से दो कप पानी डाल सकते हैं तो बैटर हमारा एकदम इसी तरीके से फ्लोइंग पतला होना चाहिए देख रहे हैं सबजियां बिल्कुल अलग-अलग दिख रहे हैं जैसी तवा हमारा हलका गरम होता है हम कल्ची या फिर कटूरी की मदद से ये बैटर तवे पर अच्छी तरीके से फैला लेंगे फटा-फट से फैलाना है और ध्यान रहे जब आप बैटर को डाले तो तवा बहुत ज़ादा गरम ना हो वरना ये जो बैटर है नो वो एक जिगए कठा हो जाएगा तवा हमारा मीडियम गरम था और अब जब ये अच्छे से फैल गया है तब हम फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और अच्छी तरीके से एक साइट सीखने देंगे आप यहाँ पर चाहें तो इसमें मसाले भी आड़ कर सकते हैं बस ध्यान रहे इसको बढ़िया से क्रिस्प जरूर करिएगा क्योंकि चावल के आटे से बने हैं तो इसको पकाना जरूरी है इसके किनारों पर में थोड़ा सा घी एड़ कर रही हूँ कितने अची से क्रिस्प हो चुकी है तो बस इसको उलटना पलटना कुछ नहीं है बस इसको बीच से आप पोल्ड कर सकते हैं आप देखे कितना बढ़िया गोल्डन कलर आया है अगर आपके पास नॉंस्टिक तवा नहीं है तो आप लोहे के तवा ले और उसको कुछ भी नहीं करना है सिर्फ एक तेल या घी वाला पराठा बना ले पराठा बनाने के बाद उसको वापस से क्लीन करें मतलब धोए नहीं कपड़े से पोच लें और उसके बाद आप ये अराम से डोसा बना सकते हैं बिल्कुल नहीं चिपकते हैं देखे कितने बढ़िया से क्रस्प हुए हैं ये देखें तो शलिए इसको हम बीच से पोल्ड कर लेते हैं वैसे इसको उलट कर पकाने की जुरत नहीं है सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैंने इसको उलट लिया था कि देखें कितना बढ़िया से क्रिस्प हुआ है और खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये मेरे घर की सबसे फेवरेट रेसिपी है दुबारा बनाने के लिए आपको कुछ भी तेल घी डालने की जुरत नहीं है बस वापस से तवे को थोड़ा सा ठंडा करें बैटर डालें और सेम तरीके से थोड़ा सा घी डालके पका लें अब है और ये लीजे शांदार क्रिस्पी और बहouchत शांदार से डोसे बनकर त्यार है इतने बैटर से आप 6-7 डोसे बनकर रेडी हो जाते हैं और आप देखिए कितने ज़़दा क्रिस्प बने है मैं आपको इन ये तोड़ कर दिखाते हूँ यह देखें, देख रहे हैं, और इतनी टेस्टी हैं कि आपको वैसे किसी चटनी की ज़रत नहीं है, लेकिन मैंने बनाया है पीनट की चटनी, आपको यह वाली रेसिपी हमारी डोसे के कैसी लेके लिखे ज़रूर बताईए, चलिए आप बनाएंगे बोखुत ही हेल्दी हमार इसको चील लीजिए और इस तरीके से चोटे टुकडों में काट लीजिए, तो मैंने इस रेसिपी को बनाने के लिए आधी लौकी का इस्तमाल किया है, और इसको इस तरीके से काट लिया है, बजन से अगर देखें तो लगबग 300 ग्राम के असपास ही लौकी है, अब एक मि मिर्चे साथ ही एक टुकड़ा अद्रक का जरूर डाल लिएगा ताकि बढ़िया सा टेस्ट राएगा इसमें, दो से तीन लेसुन आट करेंगे, वैसे लेसुन नहीं खाते हैं तो आप हटा सकते हैं, और अब डाल देंगे हमारी ये कटी हुई सारी की सारी लौकी, ये दे देख सकते हैं, बैटर एकदम बढ़िया हो गया है, धनी के पत्ते डालने से बढ़िया सा कलर भी आ जाता है, और टेस्ट भी इन्हांस हो जाता है, चलिए इस पेस्ट को निकाल लेंगे अलग बरतन में, और अभी हम इनको रख लेंगे साइड में, बाद में यूज दही ताकि सूजी बढ़िया से फूल जाओ और एक अलग सा टेस्ट इसमें आता है, सौफने साती है, एक चोटी चमच डाल देंगे आजवाइन, और अब डाल देंगे इसमें थोड़ी से सूखे मसाले, जिसमें मैं डाल रहे हूँ एक चोटी चमच पाव भाजी मसाला, य लेकिन पाव भाजी मसाला डालने से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, बच्चों को भी यह बहुत पसंदाती है, अब तयार किवे सारे पेस्ट को हम इसमें आड़ करेंगे, तो लगबग 2 कप के आसपास यह पेस्ट हमने डाला था, सूजी डाली है तो टेंसल लेने की ज बढ़ा हो गया है, तो अब इसमें लास्ट दो चीज़े आड़ करेंगे, वो है नमक और थोड़ा सा इनो, या फिर मीठा सोडा भी डाल सकते हैं, तो दोनों मैंने आदी आदी चोटी चमश आड़ किया है, और अब इन सारे चीजों को अच्छे से मिलाएं, बैटर जैसे अब फूलने लगेगा पटा पट इसको कॉक करेंगे, तो मैंने एक इस तरीकी को छोटा सा पैन लिया है, थोड़ा से इसमें तेल डालना है, तेल को हल्का सफे डालीजे, बहुत सारा तेल डालने की ज़रती है, और तेल सिर्फ पहली बार ही डालना है, हल्का सा जब तब गरम हो जाए तब हम इसमें ये बैटर डालेंगे दूसे तीन कल्ची और एक साइट सिखने देंगे आप यहाँ पर इस छोटे से तड़के वाले पैन के बजाए बड़ा तावा भी ले सकते हैं अपने साइज किसाब से चोटा बड़ा जैसे आपको अच्छा लगा बना सकते हैं जैसे एक साइट से जाएगा इसमें डाल देंगे थोड़े से तिल ताकि बढ़िया सा लुक इसका बढ़ जाए और बस दूसरे साइड हम इसको पलट लेंगे पलटने से पले थोड़ा सा तेल ज़रू डालिएगा ताकि नीचे वाली साइड भी अच्छी तरीके से क्रिस्प हो सके और ये देखे कितना मज़ेदार सा गोल्डन कलर आया है अच्छी से क्रिस्प हो गया है और खाने में ये बहुत ही जादे सॉफ्ट होते हैं ये देखे बड़िया से गोल्डन होने के बाद इसको निकाल लेंगे और सारे के सारे हम इसी तरीके से बना करके तैयार करेंगे ये सूपर डूपर हेल्दी हमारा नासदा त्यार होता है ये वेट लोज जर्णी अगर आप कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट रेसिपी है जल्दी से बनाइगे देखे कितने सॉफ्ट और स्पॉंजी बने हैं कैसी लग रहे है जरूर से लिख कर बताएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे है तो जल्दी से चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मैं इसे सॉफ कर रही हूँ खटी मिठी इमली की चट्नी के साथ आप इसे वैसे किसी भी चट्नी के साथ खा सकते हैं और ये दूसरी रेसिपी कैसी लेगे जरूर लिख के बताएगा सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा चली अब बनाएगे हमारी तीसरी और सबसे ज़्यादा हेल्दी रेसिपी जो बन रही है हरे भरे पालक से तो मैंने याँ पर क्या किया एट धाइसो ग्राम पालक के पत्तों को अच्छे से दोकर बारिक बारिक काट लिया है इसको डाल दिया एक बड़े बरतन में और अब डाल देंगे धेर सारी सबजियां जिसमें तीन से चार चमज डाला है मैंने बारिक कटी हुई प्यास साथ ही राल देंगे इसमें बारिक कटेवे टमाटर तो मैंने एक बड़े साइस का टमाटर लिया था और इसको बारिक-बारिक काट लिया था यह पूरा हम इसमें रस के साथ ही आड़ करेंगे, थोड़ी सी गाजा डालेंगे, तो इसको हल्दी बिनाने के लिए आप बहुत सारी सब्जियों का इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन जो भी डालें बहुत बारिक-बारिक काट के डालिएगा, अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी से धनीय के पते, तो 3-4 चमच धनीय के पते आड़ करेंगे, और अब इसमें डाट करेंगे सूखे मसाले, जिसमें मैंने अड़ी चमच घल्दी पावडर, एक चोटी चमच भरके अजवाइन जरू डालेगा, ताकि बढ़िया सा टेस्ट बढ़ेगा खुश्बू बढ़ेगा और यह आजवायन जो एन डाइजेशन के लिए बच्चे होते हैं आदी चोटी चमच चाट मसाला पाउडर और एक चोटी चमच भरके डाल देंगे इसमें मैगी मसाला यह मैंने घर पे तियार किया है रेसिपी आप चाहें तो डिस्कु अच्छी सी बाइंडिंग इसमें आ जाए एक बाब मैं बहुत सारा बेसन में डालिएगा अगर जरूरत लगे तो ही डालिएगा इतने बालक के लिए लगबग एक कप बेसन अमरा जाएगा तो मैं इसमें पूरा एक कप बेसन ढाल दोंगी जब तक यह अच्छी तरीके से मिक्स नी होते हैं तक इसमें पानी नहीं आट करना है और पानी डालना भी है तो बहुत ध्यान सी क्योंकि सब्सक्राइब बहुत सारा पानी छोड़ दे इसके लिए मैं थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा पानी डाला है आधी कप के असपस सारी शीजों को अच्छी से चलिए ढखकर हम इसको छोड़ दे चोड़ देते हैं लगब पांच से साथ मिनट के बाद आप देख सकते हैं बैटर हमारा कितना गीला हो गया है सब्सक्राइब सारा पानी छोड़ दिया है और ये कुछ इस तरीके से हो गया है देख रहा है तो बिल्कुल ऐसी ही कंसेशन ये कहीं तब पर अच्छी तरीके-σιह से पोच्ट लेना है ये देखें बस ईटील करना ए और बस जब टवा चिकना हो जया तो यह पट आप शकूड़ दाल देखें लगए तो आप इसे नो नो ईयल रेसेपी भी कह सकते हैं ये बिना त्यल की बन रहे है तो आप दो से तीन कल्ची ये बैटर डालें आप अपने ही सबसे चोटा बड़ा जिस भी साइस के बनाने चाहते हैं बना सकते हैं मैं इसको थोड़ा सा मोटा बना रही हूँ और बस हल्का सा किनारों पर तेल या घी कुछ भी आड़ कर सकते हैं ताकि हमारी रेसेपी जल्दी से क्रिस्प हो सके क्रिस्प नहीं होगी ना तो खाने में मज़ा नहीं आएगा इसलिए लगभगा आदी चूटी चमुच मैंने टेल डाल दिया है और बस एक साइट सिख जाएगी हम इसको टॉन कर लेंगे यह पटा पट सिख जाती है आपको बहुत सारा टाइम भी नहीं लएगा एक से बहुत बहुत हल्दी यह देखिए कैसी लग रसेपी ज़रूर लेके बताएगा चले मैं आपको दिखाती हूं कि कितने जादा नरम है और खाने में बहुत ही ज़्यादे स्वाधिश्ट अगर आपने कभी इस तरीके से पालक की रसेपी नहीं खाई है तो जल्दी से है तो आपको प्रोटीन और आरेन भी बहुत सारा मिलता है चलिए तीसी रसेपी कैसी लिख के बताएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीचेगा अब बनाएगे सबसे यूनीक और सबसे ज़्यादा मज़ेदार रसेपी जो आपको इतनी पसंद आएगी कि आप जरू लेकि बताएगा तो मैंने यह आपर टोटल 200 ग्रम के आसपास यह ड्रम स्टिक को अच्छे से छील लिया है धो लिया है और काट लिया है इसको डाल दे एक इस तरीकी के पैन के अंदर और उसके बाद इसमें डाल दें एक कप पानी पानी इतना डालना है कि सारे के सारे ड् बलने देंगे जब तक कि ड्रम स्टिक हमारे सॉफ्ट ना हो जा जब तक हम इंको हाथों से छूट के एकदम दबा न दें बढ़िया से सॉफ्ट हो जाना चाहे मतलब चलिए धग देते हैं साथ से आठ मिनट लगवग हो चुके हैं और आप देखें कितने अच्छा से उबाल आ गया है हल्दी के वज़े से बढ़िया कलर भी आ गया है और ये बढ़िया से सॉफ्ट भी हो गया है मैश हो रहे हैं तो इतना ही हमें इनको पकाना है चलिए अब गयस का फ्लें बंद करते हैं और सारे के सारे इस ड्रम स्टिक को हमें मैश करके इनका पल्प निकालना है आप हाथों से भी कर सकते हैं मैने इनको मैशर के मदद से मैश किया है तो कुछ इस तरीके से मैस करें ताकि सारा पल्प इस जूस के साथ निकल जाए ये जो पल्प होते हैं बहुत ही हिल्दी होते हैं ये ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करते हैं हार्ट के लिए अच्छे होते हैं हिमोगलोबीन जिनको कम है वो लोग भी इसको ज़रूर अपने डायट में शामिल करें और इससे लगबग 50 तरग रेसिपीज मैं बनाती हूँ आप जरूर अगर देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीचेगा आपके पास हर महीने एक नएक रेसिपी जरूर देखने मिलेगी चलिए ड्रम स्टिक को हम मैश कर लिये हैं अब एक अलग परतन में छनी रखेंगे और छनी के उपर ये सारा का सारा पल्प हम डाल देंगे अच्छी तरीके से इसको छानेंगे ताकि सिर्फ छिलके बाहर आजाएं और जूस और पल्प छनी की मदद से कटोरे में आ जाएं तो यहां मैंने मोटी वाली छनी का यूस किया है ताकि ये आसानी से पल्प के साथ ही निकल जाए तो मैंने आप पर ये जो पानी डाला था वो एक कप डाला था लेकिन पल्प की वज़े से ये जो पानी है लगबग देड़ से दो कप के असपास हो गया है तो हम इसमें से आधा पानी निकाल करके रख देंगे क्योंकि हमें इस रेसिपी के लिए एक कप ही पानी चाहिए ये जो पानी है इतना हेल्दी होता अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो सुबह सुबह आप इससे जरूर नीमू के रस के साथ पीएंग डाजेशन भी अच्छा होगा और वेट लॉस बहुत ही जल्दी होगा चलिए पहले रेसिपी बनाने के लिए इसमें डाल दिया है मैंने ठेट सारे धनिय के पत्ते अब डाल देंगे इसमें सूजी आधा कप तो एक कप पानी हमारे पास है ये पल्प है और इसमें मैंने आ तो एक इंच के असपास अधरक लिया है इसको कदो कस कर लिजे थोड़ी सी अजवाइन या फिर तिल एड़ करेंगे तो मैंने तिल डाला है अजवाइन नहीं डाला है नमक डाले इस वाद के साब से थोड़ी सी करी पत्ते बारी काट करके और बस सारिश जो को मिलाईए को इस वादिया से हमारा बैटर एक दम सही हो गया है मतलब हमें जैसी चाहिए बिल्कुल वैसी हो गई थोड़ी सी गाड़ी हो गया यह फूजी फूले की वज़े से तो अब इसमें आप चाहे तो इसको ऐसे भी बना सकते हैं मैं इसको थोड़ी सा टेस्टी बनाने के लिए क अपने हिसाब सचाहें तो और भी रेट साई सबजी डाल सकते हैं लिकिन सिर्फ और सिर्फ ड्रमस्टिक का जो तेस्ट इसमें आता है वो बहुत साँधर होता है इसलिए मिरे सिफ थोड़ी सी प्याज और थोड़ी से चीली फ्रेक सैड की है आप हरी मिर्च भी ले सकते है बस अच्छे से मिलाएं और चलिए फटाफट पकाते हैं बनाने के लिए स्टवे पर थूड़ा सा कुछ बूंदे तेल की डालकर इसको चिकना कर दीजे और बस कर्शी की मदद से आप जितनी बड़ी साइस के इसको बनाना चाहते हैं बना सकते हैं तो मैं इसको बच्चो के लिए बना रही हूँ इसलिए छोटी-छोटी साइस में बना रही हूँ आप इसके चीले के बज़ाए डो से भी बना सकते हैं बैटर को पतला करके आप इस बैटर से लगभग चार से पांच तरह की डिसस बना सकते हैं दो से तीन तो मैं इसी recipe में आपको बता दूँगी अब आप comment करके पूछेंगे कि weight loss related और भी recipe बताईए तो आप मेरे चानल का membership जरूर जोएंड कीजे जहां आपको weight loss, weight gain या फिर health related और भी बहुत सारी recipes देखने मिलती हैं जो हुमारे subscribers को नहीं मिलती तो आप membership जोएंड करक जो सहजन होता है वो बहुत ही जादे फायदेमंद होता तो किसी ना किसी तरीके से अपने diet में जरूर शामिल कीजे तो देखिए कितने soft soft से हमारे ये सहजन के चीले बनकर ready हो गये हैं अचार के साथ खा सकते हैं या फिर ऐसे भी टिफिन में पैक करके ले जा सकते हैं कारों में से कौन सी रेसिपी बेस्ट लागी लिखके ज़रूर बताईए और चलिए सब्सक्राइब कीजेगा कल आप से फिर मुलाकात होगी एक और नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर और बाई